170 करोड में पत्नी को दिया तलाग अब अकेले जिंदगी जी रहा है ये हैक्टर। हम सभी जानते हैं कि भारतिय सिनेमा में कई प्रतिभाशाली कलाकार हैं जिन्होंने भारतिय सिनेमा को मनोरंजन से भरपूर कई भव्य फिल्में दी हैं जिन्हें दर्शकों ने बेहत पसंद किया है। आज हम आप लोगों को भारतिय सिनिमा के ऐसे भी एक प्रतिभाशाली अभिनेता, निर्देशक और कोरियोग्राफ़ प्रभु देवा के बारे में बताने जा रहे हैं जिनकी आने वाली फिल्मों का दर्शकों को हमेशा इंतजार रहता है. आप लोगों को बता दे की प्रभु देवा ने अभिनेता के तौर पर अपने करिया की शुरुआत साल 1994 में रिलीज हुई तमिल फिल्म इंध हूट से की थी. इस फिल्म के बाद उन्होंने अभितक के करिया में तमिल के अलावा तेलुगू, कन्नर और मल्यालम भाषा में कई बहतरीन फिल्में दी है. आपको बता दे की प्रभु देवा ने साल 1995 में रामलत से शादी की थी. लेकिन प्रभु देवा की है शादी जादा समय तक नहीं चल सकी और उन्होंने साल 2011 में रामलत को 170 करोड देकर उन्हें तलाग दे दिया था. अब प्रभु देवा अकेले ही अपनी जिंदगी खुशी से जी रही है. आप लोगों को बता दे कि प्रभु देवा इन दिनों अपनी मोस्ट अवेटिट फिल्म राधे में काफी वियस्त हैं. प्रभु देवा के निर्देशन में बन रही यह एक भी एक शिन फिल्म बताई जा रही है जिसमें सल्मान खान और दिशा पतानी मुख्य भूमिका में दिखाई देने वाली है. लेकिन इन दिनों देश में है चल रहा है कोरोना वाइरिस की वजह से इस फिल्म की शूटिंग में कुछ दिनों के लिए बंध हो चुकी है. यह फिल्म मई 2020 में रिलीज होगी. यदि आप लोगों को हमारी यह जानकारी अच्छी लगी हो तो आप हमें कमेंट कर अपना जवाब दे सकते हैं. इसी तरह की रोचक खबरों की जानकारी के लिए आप हमें फॉलो करें.